दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Suzuki Gixxer S F two fifty, यानी कि one of the best two fifty C C bike, वो भी fairing सेगमेंट में। तो मैं आपको बता दूं कि आर सी टू हंड्रेड हो या फिर R one five V four हो, उसकी बेस्ट कंपटीटर है Gixxer S F two fifty. ढाई सौ सी सी में ये सेमी fairing bike है। तो इसके बारे में पूरा कंप्लीटली आज हम जानेंगे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें मिलती हैं और क्या-क्या मतलब अपडेट्स हैं 2022 में और इसका प्राइस क्या है 2022 में, सारी चीज़ हम जानेंगे। बस आपसे गुजारिश है कि वीडियो को थोड़ा लास्ट तक देख लीजिएगा, आपके सारे डाउट्स इसी वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। जितने भी भाई लोग हमसे जुड़ना या बात करना चाहते हैं वो हमें इंस्टाग्राम पे डेविड राहुल जी आर से हमें फॉलो करके वहाँ पे डीएम कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। शुरुआत करते हैं प्राइस से। तो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त इसकी एक्स शोरूम प्राइस एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये यानी कि one lakh ninety two thousand five hundred thirty six rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है। कंप्लीट बाइक की प्राइस जाननी है तो बस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, लास्ट में मैं आपको कंप्लीट प्राइस बता दूंगा जिससे आप अपना बजट सेट कर पाएंगे। मैंने आर वन फाइव का इसका कंपटीटर क्यों बोला, इसलिए क्योंकि उसकी प्राइस और इसकी प्राइस लगभग जो है मैच करेगी, आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसकी एक एक चीज़ आपको बताते हैं। सारी चीज़ शुरुआत करेंगे फ्रंट से। यहाँ पे देखिए आपको जो डिस्क मिलता है इसकी साइज़ कमाल की है, बहुत बड़ी साइज़ की डिस्क आपको मिल जाती है और इसमें डुअल चैनल एबीएस मिलता है। आगे और पीछे दोनों तरफ डिस्क लगा हुआ है, तो ब्रेकिंग कमाल की होने वाली है। ब्रेकिंग को लेकर कोई डाउट मत करिएगा। आगे जो टायर मिलता है ना, ये आपको वन हंड्रेड टेन बाई सेवेंटी यानी एक सौ दस बटे सत्तर का मिलता है और ये सेवनटीन यानी कि सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर है। आगे का जो सस्पेंशन मिलता है ये आपको टेलीस्कोपिक कंपनी लगा कर देती है। यहाँ पे किसी भी तरह का यूएसडी फॉर्क कंपनी इस्तेमाल नहीं करती है। सस्पेंशन क्वालिटी अच्छी है, थोड़ी सी स्टिफ है लेकिन अच्छी है। मेन headlamp आप देखेंगे तो फुली एलईडी कंसोल आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। दो पार्टीशन, तीन पार्टीशन, चार पार्टीशन, जो आपको कहना है कह लीजिए, लेकिन जो इसकी विजिबिलिटी है उसको लेके कंपनी का दावा है कि बहुत कमाल का उजाला आपको देखने को मिलेगा। और इस चीज़ को मैं भी मानता हूँ काफ़ी हद तक, क्योंकि Suzuki Gixxer S F two fifty जो नए अपडेट्स के साथ 2022 में आई है, जो आप इस समय स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसके उजाले को लेके कोई खास शिकायत नहीं है। यहाँ पे आप देखिए मेन जो विंडशील्ड आपको मिलती है वो बड़ी साइज़ की मिल जाती है। बहुत से लोग यहाँ पे जो मेन विंडशील्ड जो आप देख रहे हैं ट्रांसपेरेंट है ना, इसको हटा के यहाँ पे ब्लैक करवा लेते हैं, ब्लू करवा लेते हैं, थोड़ा मॉडिफाइड करवा लेते हैं, उसकी और बड़ी करवा लेते हैं, तो थोड़ा सा लुक इन्हेंस हो जाता है। आपकी क्या राय है आप बताइएगा। अगर आप Suzuki Gixxer S F two fifty लेने वाले हैं तो क्या आप इस मॉडिफिकेशन पर ध्यान देंगे या फिर नहीं, आप कमेंट में बताइएगा। clip-on handlebars के साथ, अग्रेसिव राइडिंग पोस्चर के साथ अब हम इसके मीटर कंसोल पे कंसंट्रेट कर रहे हैं। यहाँ पे इसका फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है जो कि सेम टू सेम पहले जैसा मिलता था वैसे ही मिलता है। यहाँ पे ऐसा कंपनी ने कोई बेवकूफ़ी नहीं करी है कि पहले एनालॉग दे फिर आपको फुली डिजिटल दे दे, ऐसा नहीं है। फुली डिजिटल शुरू से आती है इसमें और इन्फॉर्मेशन भी आपको कमाल की मिलती है। गियर शिफ्टिंग इंडिकेटर हो गया, टाइम हो गया, ट्रिप हो गया, ऑटो हो गया और आरपीएम मीटर हो गया, स्पीडोमीटर हो गया, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। आपको कोई भी डाउट करने की जरूरत नहीं है। अब आप इसका हैंडल बार देख रहे हैं जिसमें आपको passing switch, low beam, high beam switch, side indicator switch, आपको हॉर्न मिलता है। राइट हैंडल साइड पे आपको मिलता है इंजन की स्विच और उसके नीचे आपको सेल्फ स्विच मिल जाता है। अब देखिए clip-on handlebars है तो राइडिंग पोस्चर की बात मैं आपको बता दूं, राइडिंग पोस्चर इसका अग्रेसिव है, मतलब आपको थोड़ा सा झुक के चलाना पड़ेगा। तो अगर आप ऐसी बाइकों के आदी हैं, ऐसी बाइकों के शौकीन हैं या फिर ऐसी बाइक आपने चलाई है बहुत ज़्यादा, तो आपको किसी तरह की कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन अगर आपने कभी नहीं चलाई है, पहली आपकी बाइक ये होने वाली है, तो थोड़ा सा आपको दो तीन चार पाँच दिन तक यूज टू यानी कि इसका आदी बनना पड़ेगा, तभी आपकी जो है जो आप सुटेबल अपने आप को फील करेंगे। क्योंकि स्टार्टिंग में आपके कंधों पे या फिर आपके हाथों पे जो है थोड़ा सा दर्द हो सकता है बाजुओं में, ठीक है। अग्रेसिव है, थोड़ा सा झुक के चलाना पड़ेगा, ये ऐसी बाइकें हुई होती हैं। इंजन की बात मैं अब आपको बता दूं, इसमें आपको four stroke single cylinder oil cooled engine company provide करती है। लिक्विड कूलिंग हो जाता हो जाता तो और भी ज़्यादा मज़ा आ जाता, लेकिन कोई बात नहीं, हमें ऑयल कूलिंग से ही काम चलाना पड़ेगा। 249 यानी कि दो सौ उनचास सीसी का इंजन है। मैक्स पावर आपको 26.5 यानी कि 26.5 पीएस की देखने को मिलेगी 9300 आरपीएम पे, और जो मैक्स टॉर्क मिलेगा वह 22.2 न्यूटन मीटर का मिलेगा 7300 आरपीएम पे। तो पावर और टॉर्क आपको इस सेगमेंट के हिसाब से कमाल का देखने को मिलेगा। छः गियर होने की वजह से अगर आप हाईवे पे चलाते हैं तो कमाल की आपको स्मूथ राइड फील करेंगे आप। अब इस समय मैं इसका सीट वगैरह आपको दिखा रहा हूँ, जो कि जो राइडर है ना उनके लिए कमाल की कुशनिंग मिलती है, लेकिन जो पीछे बैठेंगे उनको थोड़ा हार्ड कुशनिंग का इस्तेमाल देखने को मिल सकता है। मतलब पीछे वाली जो सीट है ना उसमें थोड़ी सी हार्ड कुशनिंग कंपनी इस्तेमाल करती है। तो अगर आप लंबी दूरी तय कर, करते हैं तो आपको बीच बीच में रुक के थोड़ा सा अपनी तशरीफ़ को आराम देना पड़ सकता है, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए अब यहाँ पे सीटिंग कंफर्ट के बाद अब हम आते हैं इसके पीछे वाली प्रोफाइल पे। तो यहाँ पे भी आप डिस्क लगा हुआ देखेंगे, क्योंकि इसमें डुअल चैनल एबीएस मिलता है, डुअल डिस्क मिलता है, तो कमाल की ब्रेकिंग होगी। मैंने शुरू में ही आपको बताया था। अब ब्रेक जो डिस्क है उसकी साइज़ भी पर्याप्त कंपनी ने रखा है, इसकी वजह से आपकी जो पकड़ होगी, जो कंट्रोलिंग होगी इस बाइक पे ना, वो कमाल की होने वाली है। और जिसका जो टायर मिलता है पीछे का ना, वो तो भाई कमाल का है, मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ भाई। पीछे वाले टायर की चौड़ाई है वन फिफ्टी बाई सिक्सटी यानी कि एक सौ पचास बटे साठ की है, और ये सेवनटीन यानी सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर कंपनी लगा कर देती है। तो टायर की चौड़ाई आपको भी दीवाना बना देगी, नो डाउट। चलिए इसके बाद हम प्रोफाइल पे, सारी प्रोफाइल कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आते हैं इसके डायमेंशन पे थोड़ा सा। इस बाइक की जो लंबाई है ना वो 2010 एम एम की है, इसकी ऊंचाई 1035 एम एम की है, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम का है, 165, जो कि इंडियन रोड्स के हिसाब से काबिल तारीफ़ है। लेकिन जो सबसे मेन चीज़ मैं अब आपको बताने वाला हूँ वो है इसकी सीट हाइट 800 यानी 800 एम एम की है। तो भैया जितने भी शॉर्ट राइडर है ना, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। अगर आपकी हाइट कम है तो आप लेने से पहले टेस्ट राइड ज़रूर से ज़रूर ले लीजिएगा। फुल सेटिस्फाइड होने के बाद ही आप इस बाइक को लीजिएगा। अगर आपकी हाइट कम है तो आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। जिनकी हाइट है पर्याप्त उनके लिए है ये वरदान, नो डाउट। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और बताते हैं इसका वेट, वजन कितना है। तो वो है इसका 161 यानी कि 161 किलोग्राम की ये बाइक है। और ये है इसका कर्व वेट, यानी कि पेट्रोल वगैरह भरवा देंगे तो वेट और भी बढ़ जाएगा। अब पेट्रोल कितना भरवा सकते हैं ये भी मैं आपको बता दूं, लगभग 12 लीटर तक आप इसमें पेट्रोल भरवा सकते हैं, आपकी टंकी हो जाएगी फुल। अब इसके बाद सवाल उठता है कि Mileage कितना मिलेगा, तो ये भी मैं आपको बता दूं, अगर आप अच्छी राइडिंग कर लेते हैं, स्मूथ राइड कर लेते हैं, अच्छी राइडिंग क्वालिटी है आपकी, तो आप 35 प्लस का Mileage इसमें निकाल लेंगे, नो डाउट। लेकिन अगर आप थोड़ा सा स्टेप राइड करते हैं, राइडिंग क्वालिटी आपकी थोड़ी रफ है तो आप थर्टी तक जो है तीस तक लुढ़क जाएंगे, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो मैंने इस वीडियो में वो सारी चीज़ें कंप्लीट कर दी। अब मेन फोकस करेंगे इसके प्राइस पे। तो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था one one lakh ninety two thousand five hundred thirty six रुपया, एक लाख बावन, बावन, एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। तो कंप्लीट बाइक के लिए आप अपना जो बजट रखेंगे वो रखेंगे दो लाख बीस हज़ार से दो लाख पच्चीस हज़ार, two lakh twenty thousand to two lakh twenty five thousand तक अगर आप अपना बजट रखते हैं तो 2022 model Suzuki Gixxer S F two fifty आपको कंप्लीटली देखने को मिल जाएगी। उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स हो गए होंगे क्लियर। तो मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक रखिएगा अपना ख्याल और जब भी बाइक चलाइए हेलमेट का इस्तेमाल जरूर करिए। मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।